जो ये मेरे भाई इस तरह का कमेंट करते हैं ना, या मेरी बहनें, भाई आप भी कोई ऐसी चीज़ इन्वेंट कर लो जिससे कोई पचास साल का बंदा बीस का दिखे। हेलो जी, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम और सत श्री अकाल। तो दोस्तों बात करते हैं जी आज की वीडियो की। भाई आपका भाई आज बनाने जा रहा है एकदम सिंपल रेसिपी भाई मटन की, भाई Haldi Aur Mirchi वाली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं जी बनाना। भाई कुकर मैंने लगा दिया है जी, इसमें मैंने मस्टर्ड तेल डाला हुआ है करीब दस टेबल स्पून, ठीक है जी, जो कि अभी गर्म हो रहा है। तो दोस्तों तेल गर्म हो गया जी, मैं इसमें डालने जा रहा हूँ जी प्याज, ठीक है जी। ये जी चार प्याज है मीडियम साइज़ के, तो जी इसे भून लो, ठीक है, करीब दो मिनट अभी फ़िलहाल भून लो इसे। तो दोस्तों प्याज अपने हल्के हल्के गुलाबी होना स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है जी। अब मैं इसमें डालने जा रहा हूँ जी अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल दो जी, तो मिलाओ जी। तो इसे करीब आप दो मिनट तक हाई फ्लेम पे भुनोगे, ठीक है जी। तो भून लो, कड़छी चलती रहनी चाहिए, कड़छी रुकनी नहीं चाहिए, वरना ये चिपक जाएगा। तो दोस्तों अब डालेंगे जी हम इसमें टमाटर। ये जी तीन टमाटर हैं जी मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए, इसे भी भून लो, ठीक है। फिलहाल भून लो नहीं, फिलहाल मिला लो, अच्छी तरह से मिला लो। तो करीब एक मिनट के बाद, ठीक है, इसमें डालेंगे जी हम अब नमक भाई स्वाद अनुसार, तो मिला लो। तो जनाब अब गैस का फ्लेम कर दो जी लो, ठीक है जी। कड़छी निकालो बाहर, इस पे रख दो जी ढक्कन, ठीक है, करीब आठ मिनट के लिए, ठीक है, लो फ्लेम पे। तो दोस्तों भाई आठ मिनट हो गए जी, भाई टमाटर तो है आ, गल गए जी, गल गए। तो दोस्तों अभी गैस का, अभी हम गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे, हाई नहीं करेंगे। अब मैं डालने जा रहा हूँ जी इसमें पाँच टेबल स्पून भाई कश्मीरी लाल मिर्च, एक डेढ़ डेढ़ स्पून हल्दी, ठीक है जी। तो जी मिलाओ उसको चंगी तरह से। तो इसमें हम हल्का सा थोड़ा सा पानी मिलाएंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। तो पानी पूनी मिलाने के बाद अब क्या करोगे जी आप, अब गैस का फ्लेम हल्का सा मीडियम करोगे, ठीक है जी। और इस पर ढक्कन रख के करीब तीन मिनट इसे पकाओगे मीडियम फ्लेम पे, लेकिन बीच में आके देखना कहीं चिपक ना गया हो मसाला मसूला। भाई अगर आवाज़ आ रही हो चीं चीं की, उसके लिए सॉरी भाई, पड़ोस में काम चल रहा है यार। तो दोस्तों दो से तीन मिनट हो गए जी। अरे बाप रे बाप, तेल बाउंड्री पे छूट गया है, लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑन पे छूट गया है। तो भाई मिला लो उसको अच्छी तरह से, ठीक है। तो डाल दो जी मटन, ये करीब एक किलो मटन है जी, करीब एक किलो नहीं एक किलो ही है, मैं करीब क्या बोलता हूँ यार। तो मिलाओ जी इसको चंगी तरह से, एकदम चंगी तरह से। तो दोस्तों अच्छी तरह से मेल मिलाप के बाद अब करना क्या जी, अब इसको आप लो फ्लेम करोगे, ठीक है जी, और ऊपर ढक्कन रखोगे केवल पाँच से छः मिनट के लिए बस। तो दोस्तों भाई पाँच छः मिनट हो गए जी। तो इसमें डालेंगे जी हम दही करीब डेढ़ सौ ग्राम, गैस का फ्लेम हाई करेंगे और जो करछी है ये यूं यूं चलाते रहिएगा, ठीक है, ऐसे ऐसे ऐसे, जब तक उबाल ना आए, ठीक है, दही में ऐसे करछी चलाते रहिएगा। तो दोस्तों करछी चला चला के आखिर उबाल आ ही गई है, ठीक है। भाई पानी तो इसमें बेशुमार है, लेकिन हम इसमें करीब आधा गिलास पानी और बनाएंगे, आधा गिलास, ज़्यादा नहीं मिलाना, आधा गिलास, क्योंकि हमको थोड़ी ग्रेवी रखने की है इसमें। तो करना क्या जी, अब ढक्कन बंद करना है जी। भाई अब दो सीटी का वेट करो हाई फ्लेम पे। दो सीटी निकलने के बाद फ्लेम लो कर दो और 10 मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे पकने दो। भाई सारा प्रेशर निकल गया जी, क्या रंगत आ गई है, हाँ भाई ज़बरदस्त। तो दोस्तों भाई बन के तैयार हो गया जी। चलो अब करते हैं जी टेस्ट। तो लो दोस्तों भाई बन के तैयार हो गया जी अपना भाई हल्दी मिर्च वाला मटन, या मटन हल्दी मिर्च वाला बोल लो, कुछ भी बोल लो भाई। देखो यार भाई बताओ दिख कैसा रहा है, हाँ बताओ लग कैसा रहा है। ये देखो ना धनिए, ये धनिए की बौछार कर दी मैंने बाद में, हाँ देख लो, हाँ क्या दिखने में इतना क्यूट दिख रहा है, कितना प्यारा दिख रहा है, देखो देखो ना। <laughs> भाई अब तो करछी उठा के आपको चेक कराते हैं, देखो क्या डेकोरेशन लग रही है, नहीं है भाई? ये देखो, ये देखो ग्रेवी, हाँ ग्रेवी कैसी लग रही है, हाँ दिख कैसी रही है, देखो ये देखो प्याज की मोटी मोटी ग्रेवी, हाँ टमाटर देखो यार। अब देखो तो मैं पीस, कोई लोडेड पीस निकालता हूँ, देखो यार अब बताओ है दिखने में सुंदर या नहीं है सुंदर। और भाई साथ में क्या लिया जी, भाई साथ में लिए ये प्याज, अभी भी स्टिल बड़े महंगे हैं पर कोई नहीं खा लेंगे। तो भाई अब क्या किया जाए, तो भाई अब सिंपल सी बात है, जो ग्रेवी ग्रेवी इसे पहले चेक किया जाए, हाँ इसे मैं इज्जत से अपने प्लेट पे लैंड करवा रहा हूँ, हाँ देखो भाई ग्रेवी देखो, हाँ देखो, देख रहा हूँ, हाँ बड़ा गर्म है, बड़ा गर्म है, हाँ टेक्सचर देखो, टेक्सचर कैसा है, ये प्याज का टेक्सचर है, हाँ उसी की ग्रेवी है, बड़ी खूबसूरत सी। और मुद्दा ये है कि टेस्ट कैसा है, हाँ ओह भाई पहले ग्रेवी से चेक किया जाएगा। ओह भाई वंस मोर, हाँ ओह ओहो भाई प्याज बड़ा प्यारा टेस्ट दे रहे हैं भाई, ग्रेवी है ही प्याज की बनी पड़ी, टमाटर की खटास बड़ी प्यारी, और दही भी अपना काम बखूबी निभा रहा है भाई। दही से ना वाकई में ना टेस्ट बहुत चेंज हो जाता है यार, बहुत चेंज हो जाता है सही में, बड़ा स्वाद आ रहा है दही से भी मिला मुलू कर। हाँ हाँ हम्म मसाला क्या है, मसाला कुछ है ही नहीं, ओनली हल्दी एंड मिर्च। <laughs> अब क्या बोलूं, कौन आगे कौन पीछे, सब बराबर है भाई। अब क्या किया जाए, अब कोई चंगा जिहा पीस उठाकर इसे कहाँ गया भाई, <laughs> प्लेट में लैंड किया जाए। थोड़ी मस्त मस्त इस पे ग्रेवी डालते हैं भाई, स्वाद उसी का आना है। तो भाई है, है, ये सही है। हाँ भाई बड़ा गर्म, बड़ा गर्म। अब देखते हैं, अब मुद्दा, अब मुद्दा है कि भाई अब टेस्ट कैसा आएगा। खाते हैं इसको लगा लगा के इस प्यारी सी खूबसूरत सी ग्रेवी के साथ। थोड़ा और बनता है। ओह खाओ जी खाओ। हम्म, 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 हम्म। भाई क्या बताऊं यार, लजीज लजीज भाई, आपको विश्वास ही नहीं होगा कि क्या चीज बनी पड़ी है यार ये। भाई कोई खड़े मसाले नहीं, कोई बैठे मसाले नहीं, कोई सोए मसाले नहीं, कोई जागे मसाले नहीं, ओनली दो मसाले। <laughs> भाई जय और वीरू की जोड़ी, हल्दी और मिर्च। भाई विश्वास नहीं करोगे क्या टेस्ट दे रहा है, क्या टेस्ट दे रहा है यार। ओहो भाई बनता है और बनता है। हम्म, कितनी सीधी सादी रेसिपी है। हाँ यार, कितनी प्यारी रेसिपी है यार। मुझे सही में कह रहा हूँ, मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि ऐसा टेस्ट आ सकता है इन केवल दो मसालों से। ज़बरदस्त ज़बरदस्त टेस्ट है भाई, सच में। कोई वो नहीं तेज पत्ते, वो पत्ते, ये पत्ते, कोई पत्ता नहीं, ओनली हल्दी एंड मिर्च का पत्ता। <laughs> भाई हम्म, भाई ये तबाही है, तबाही, सच में कह रहा हूं, जबरांजा है, जबरांजा, सच में कह रहा हूं। No two X no three X, but जबरांजा है। बल्कि दो मसाले काम कर गए यार। हाँ अब बताओ, दो बंदे तो बैटिंग कर रहे हैं इस टाइम पर, बाकी तो टीम परफॉर्म ही नहीं कर रही है, ऑलरेडी दो परफॉर्मर है। <laughs> तो दोस्तों भाई पीस पूस तो हमने चेक कर लिए, भाई तबाही फेर रहे हैं। अब मुद्दा ये है कि किंग वेट कर रहा है, वो कहता है मुझे मौका दे अब तबाही फेरने का। <laughs> अब किंग कैसे खाते हैं इसको। तो लो दोस्तों भाई किंग की एंट्री हो चुकी है। भाई आज तो किंग भी बड़ा खिला खिला लग रहा है, जानता है कि दो मसाले कोहराम मचाने वाले हैं।
ओए ये कौन सा है? ये तो नहीं नहीं। ये कौन सा पीस है? राइफल वाला पीस है। और राइफल, ओ बड़ा लोडेड राइफल है वो ये। ओए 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 ओए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ओह पहले राइफल के साथ निपट ले, है कुछ कारतूस कारतूस नहीं। आ भाई तू पहले निकल जा साइड पे पतली गली से। आ भाई कैसे निकाले इसको, ऐसे निकाले। आए आज तो कारतूस बड़ा खिला खिला दिख रहा है, हम्म बड़ा चहक रहा है, देखो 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 देखो। आज तो भाई स्वाद आ गया वाकई में यार, दो मसाले वाला भी क्या चीज़ है भाई। <laughs> मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। तो आओ भाई आओ, इतनी प्यारी ग्रेवी है देखो, हाँ कितनी सुंदर दिख रही है। हाँ भैया सही में। तो आओ भैया भाई वंस मोर। ओह क्या टेस्ट है यार। हम्म, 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 हम्म। भाई ओ एम जी भाई क्या टेस्ट है यार, किंग के साथ क्या फ्लेवर आया, क्या स्वाद आया, सच में कह रहा हूं। नान को बड़ा मिस कर रहा हूं, तंदूरी नान को, सच में कह रहा हूं। सिंपल नान, क्या फ्लेवर देगा, क्या टेस्ट देगा भाई। आज तो किंग के साथ भी जबरानजा है, जबरानजा, सच में कह रहा हूं। हम्म, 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 हम्म। भाई कितनी सिंपल रेसिपी बताओ यार। हम्म, कुछ नहीं करना, कुछ भी नहीं करना। अगर दही नहीं घर पे, दही डालने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बट हाँ दही वाकई में ना कहीं ना कहीं टेस्ट बहुत बढ़िया बना देता है। हाँ बाकी अपने भाइयों के लिए है, हाँ यूँ बनाया और यूँ खा लिया, आई कोई पार्टी पुर्टी बना दी दोस्तों के साथ में, हाँ ये झटके में है सही बनी यार। हम्म, हम्म। भाई ये रेसिपी मेरे उन बहनों के लिए बड़ी काम की है जो ज़्यादा सिरदर्दी लेने पे विश्वास नहीं करती है। <laughs> भाई कुछ नहीं, बना के ना खिला दिया बस दो मसालों के साथ में, कोई टेंशन नहीं कि इलायची कितनी डालनी है, दालचीनी कितनी डालनी है, सीधा डाल दो जी मिर्च और हल्दी मिला के खा लो। <laughs> भाई आजकल तो गरीबों को ना जीने का हक ही नहीं है, समझे आप। मेरे कुकर पे बड़ा बोलते हैं मेरे कुछ भाई लोग और कुछ बहनें भी। यार पचास साल पहले मेरी माँ को मेरी नानी ने एक कुकर गिफ्ट में दिया था, तो क्या ये वैसे ही रहेगा जैसे शोरूम से निकाला हुआ? हाँ, अरे शुक्र मनाओ कि देखो कितना हमने संभाल के रखा हुआ और चल भी रहा है। जो ये मेरे भाई इस तरह का कमेंट करते हैं ना, या मेरी बहनें, भाई आप भी कोई ऐसी चीज़ इन्वेंट कर लो जिससे कोई पचास साल का बंदा बीस का दिखे, वही मैं उस पर भी इम्प्लीमेंट कर दूंगा। <laughs> तो भाई दोस्तों ये थे आपके भाई का बनाया हुआ सिंपल सा हल्दी मिर्च वाला मटन। आप ये ज़रूर ट्राई करना, मुझे बताना भाई कैसा लगा आपको। दोस्तों फिर अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.